Don't ever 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 stuck at anything, not on this dot. So जनाब welcome to Tele Medical Education, this is your very own boy doctor Randhawa और आज का मेरा टॉपिक है don't stuck yourself, your personality, your life at anything. चाहे वो कुछ भी हो, डोंट स्टक एट एनीथिंग, चाहे वो आपकी क्रश ही क्यों ना हो। यहाँ एक बहुत बड़ा पहाड़ पड़ा आगे mbbs का स्टेज का, सब स्टेज का कोई सिलेबस ही क्यों ना हो। एकेडमिक्स में हम देख लेते हैं जी, हमारे बच्चे स्टक कर लेते हैं जी ये एनाटॉमी की स्टेज हमसे नहीं होनी। आपने इतना बड़ा सा करके पहाड़ खड़ा कर लिया कि ये पहाड़ मैं क्रॉस कर ही नहीं सकता। आप यहीं पे स्टक होके रह जाएंगे, आपकी life यहीं पे एक कुज़े में बंद होके रह जाएगी जब आप अपने आप को स्टक कर लेंगे। देखिए यार, एक इंसान जो होता है ना, हम खुद अपने आप को महदूद कर रहे होते हैं। खुदा ने ऐसी खुदादाद सलाहियतें दी होती हैं ना इंसान को कि इंसान पहाड़ों का सीना चीर कर चाक करके, देखो एक अभी पाकिस्तानी आर्मी ने एक डॉक्यूमेंट्री बनाई है कि के एच पे, आप वो देखना, आपको बड़ी मोटिवेशन मिलेगी उससे और आपको पता चलेगा कि इंसान क्या कुछ कर सकता है। दुनिया हंसती थी हम पे कि हम नहीं कर सकेंगे, पाकिस्तानियों ने ये कारनामा किया और दुनिया का एट्थ यानी कि आठवां अजूबा माना जाता है के के एच को। किस वजह से कि हम उसी चीज़ पे स्टक नहीं हुए, हमारे इंजीनियर्स, हमारी आर्मी, हमारा स्टाफ, हमारे लोग, हमारे सिविलियंस इस चीज़ पे स्टक नहीं हुए कि हमसे नहीं होता। जब एक हर्डल आ जाती है हमारे सामने तो उस हर्डल के बाद कुरान पाक की आयत भी है, फ़इन्ना मअल उस्रि युस्रा, इन्ना मअल उस्रि युस्रा, बेशक हर मुश्किल के बाद आसानी है, हर मुश्किल के बाद आसानी है। ये जो मुश्किल आई हुई है इसके बाद वाला रिवार्ड, इसके पार जो आपके लिए जो सक्सेस है, जो इसके बाद जो रिवार्ड है आपके लिए, वो आपका वेट कर रहा है कि आप यहीं पे स्टक होके ना रह जाएं। ठीक है जनाब, कुरान पाक का एक बहुत ही अच्छा एक वाक़या है, मैं आपको सुना देता हूँ, आपको बड़ी शायद मोटिवेशन मिल जाए, आपको एक life लेसन मिल जाए कि जी याजूज मजूज एक ऐसी कौम है जो क़यामत, कुर्ब क़यामत में आएगी। वो लोग क्या करते हैं जी, वो डेली दीवार काटते रहते हैं, काटते रहते हैं कि जी वो दीवार तोड़नी है उन्होंने। वो at the end stuck out हो जाते हैं एक जगह पे, एक हिम्मत हार जाते हैं, थक हार गिर जाते हैं कि जी ये हम नहीं कर पाएंगे, हमसे नहीं होगा, तुमसे ना हो पाएगा बेटा, तुमसे ना हो पाएगा, वहीं पे स्टक हो जाते हैं। तो जिस दिन उन लोगों ने तहैया कर लिया कि आज हमने सारी डिग आउट करनी है, आज सारी हमने काट फेंकनी है, तो उस दिन वो पूरी दुनिया पे हावी हो जाएंगे, छा जाएंगे और पूरी दुनिया पे आके वो तबाही मचा देंगे। क्या कि उन लोगों ने पूरी सदियां लगा दी उस दीवार को काटने में, लेकिन जब वो उस स्टकड एनवायरनमेंट से बाहर निकलेंगे तो पूरी दुनिया पे छा जाएंगे। इवन कि वो कहते हैं कि बाद में आके आसमान पे हमला करने की कोशिश करेंगे कि अब हमने पूरी दुनिया पे कब्जा कर लिया, हम आसमान पे करें। तो याजूज मजूज को छोड़ो, अभी तो हम ही medical की याजूज मजूज बने हुए हैं। तो आपको जनाब अभी का छोटा सा एक लेसन मेरी तरफ से ये है कि आप अपने आप को स्टक ना करें, एक महदूद ना करें। दुनिया बहुत बड़ी है, इतनी बड़ी है कि यार मैं सिंपल बताऊं कि अगर mbbs भी नहीं होता ना तो कोई मसला नहीं है मेरी जान। बहुत और बहुत सारी फील्ड्स हैं और बहुत सारे अपने यार पढ़ाई नहीं भी होती क्या हो गया यार, बिजनेसमैन बन जाओ। और बहुत वेले लोग इतने काम कर रहे हैं, दुनिया इंसान सांस तो चल ही रहा है ना। तो अपने आप को फेलियर के बाद डिग्रेड ना खुद हुआ करें, ना ह्यूमिलिएशन किया करें। देखो, these things are temporary, in the end obviously matter कर रहा होगा कि किसका लाइफ style अच्छा है, कोई कौन सा बंदा पीस में है। हम ये जो इतना कुछ कर रहे हैं, मुझे बताएं, आप सिंपल अपने दिल पे हाथ रख के बताएं, आप जो इतना कुछ कर रहे हैं किस लिए कर रहे हैं? अपने आने वाले नस्लों के लिए कर रहे हैं, अपनी पर्सनैलिटी के लिए, अपने चार्म के लिए, अपने पीस के लिए, अपने गोल्स जो अपने किए उन्हें अचीव करने के लिए कर रहे हो ना, तो ऑब्वियसली इन the end आपको मिलेगा। लेकिन वो मुफ्त में पड़ी हुई प्लेट में मिल जाएगा तो सारा हराम जाएगा। अगर आप कहते हो ना कोई जुगाड़ लग जाए, कोई life है, ऐसा सीन है जो किस्मत पूरी कोई खुल जाए, कोई कैसे कुरंदाजी हो कि mbbs की डिग्री आपकी जेब में आके बैठ जाए, तो भाई medical के स्टूडेंट को समझना चाहिए कि खाली डिग्री शायद लोग कोई पैसों से भी ले लेते होंगे, लेकिन डिग्री लेना डजेंट मैटर एट ऑल। आपको उस पूरे फेस से कुदरत का निज़ाम है, अल्लाह आपको उस पूरे फेस से गुजारना चाहता है, खुदा ताला ये चाहता है कि आप उन सारी चीज़ों से खुद सीख के आओ, लर्न करके आओ। ये फेलियर आपको जो लेसन दे के जाएगी ना, जो सबक आप इस फेलियर से सीखोगे वो कोई बंदा आपको नहीं सिखा सकता। इसी फेलियर ने आपको सक्सीड करना है आगे life में। जो ठोकरें होती हैं ना, जो आपके नसीब की होती हैं, वो आपको पड़ेंगी तो अकल तभी आएगी। लेकिन आग अगर वहाँ पे स्टक नहीं हुए, आप उसको बाईपास करके अपनी स्ट्रगल के साथ, अपनी एफर्ट के साथ, विद लॉट ऑफ प्रेज, जो work, hard work and dedication, आप उसको जो पास करके दूसरे किनारे जाओगे ना, पूरा दरिया जब इंसान क्रॉस करके दूसरे किनारे जाता है ना, रास्ते ऑब्वियसली अल्लाह बनाता है, लेकिन आपकी हार्ड वर्क, डेडिकेशन, चीज़ों को अब्जॉर्ब करने का, बर्दाश्त करने का और फेलियर से लड़ने का मादा आपके अंदर होगा, शिकस्त से लड़ने का मादा होगा तभी। मैं कोई वॉरियर नहीं बना रहा आपको कि भाई आपने लड़ाई करनी है, नहीं, आपने छोटी छोटी जो चीज़ें होती हैं ना, इन पे स्टक नहीं होना। सिंपल सी बात समझो यार, वो छोटी सी चीज़ कुछ भी हो सकती है, वो आपके रिलेशन हो, हो सकते हैं, वो आपकी life होती है, आपका हॉस्टल, इवन कि आपका रूम हो सकता है, आपका रूममेट हो सकता है। आप फड्डा डाल के बैठ जाओ, जी सर, बाबा मेरी माइग्रेशन कराया, मैंने इस कॉलेज में नहीं पढ़ना, दसो भाई, ओ भाई कॉलेज में बाकी पाँच सौ लोग नहीं पढ़ रहे क्या? हाँ आप फटा, सॉरी यार मैं पानी पी लूँ एक मिनट, यहीं पे स्टक ना रहे ना। सो जनाब, हम छोटी छोटी चीज़ें अपने दिल में जो महाज बना के बैठे होते हैं ना कि भाई ये तुमसे ना हो पाएगा, बेसिकली दे वो हमारी जस्ट थोड़ी सी स्ट्रगल और एफर्ट की बात होती है। थोड़ी सी मेहनत और कर लें तो उसके बाद जो रिवॉर्ड होता है वो इतना बड़ा आपके खुदा ने आपके लिए रखा होता है, जो कि आपको खुद ही करने से आता है। हमारे बच्चे सर पीट रहे होते हैं कि मैं क्यों आ गया mbbs में, ओ भाई तुम mbbs में आ गए हो तो बाकी लोग भी तो करके गुजरे हैं, तो तुम भी करके गुजर जाओगे। इन चीज़ों से पूरे फेस से गुजरोगे तभी चीज़ें लर्न कर पाओगे, एक अच्छे इंसान, एक अच्छे डॉक्टर बन पाओगे। और तुम खुद एक्सपीरियंस करोगे तो तुम्हें आएगा। डॉक्टर का बेटा पैदा होते ही डॉक्टर नहीं होता, जब तक वो सारी मिजरी से, सारे फेलियर से, सारी हार्ड वर्क से नहीं गुजरता, डेडिकेशन से नहीं रहता, वो तब तक वो आगे नहीं जा सकता। So this was all from my side. Stay connected and keep supporting your very own boy Doctor Randhawa and digitalize platform Telemeds EDU.